Assalamualaikum। आज cook with fataz में आप लोगों के साथ share करूंगी Donde ki sabzi। तो इसे शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस ऑन कर लेते हैं और प्रेशर कुकर चढ़ा दिया है मैंने यहाँ पर और तीन चम्मच जितना तेल ऐड कर दिया है इसमें। तो अब हम इसे गर्म होने देंगे। गर्म हो गया है ये। तो उसके बाद अब हम इसके अंदर एक चॉप करके प्याज ऐड कर देंगे। इसे भून लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छी तरह से भून चुका है मैंने इसे। तो एक चम्मच जितना अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेते हैं और इसे भी अच्छी तरह से थोड़ा सा भून लेंगे, ठीक है। इस तरह से मैंने भून लिया है। थोड़े से करी लीव्स इसमें ऐड करते हैं, करियापक, इसे भी थोड़ा सा मिक्स कर लीजिएगा। गैस की फ्लेम मीडियम पर रखें। तो यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर को काट लिया है। लार्ज हो तो आप दो ही लीजिएगा। तो यहाँ पर बारीक चॉप करने के बाद इसे इसमें शामिल कर दिया है और मिक्स कर लिया है। तो चलिए इसमें मसाले ऐड करते हैं। तो यहाँ पर मैंने नमक अपने टेस्ट के मुताबिक लिया है, आप भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। एक चम्मच मिर्च पाउडर लिया है मैंने यहाँ पर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो चलिए अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो टमाटर को हमें सॉफ्ट होने के लिए और पकाना होगा, ठीक है। थोड़ी सी कोतमीर इसमें शामिल कर लेते हैं और इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए मिक्स कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह से मैं ढक्कन, प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाऊंगी नहीं, सिर्फ ऊपर इस तरह से कवर करूँगी, ठीक है। तो इस तरह से करने से हमारे टमाटर जो है सॉफ्ट हो जाएंगे। तो दो मिनट तक मैंने इस तरह से रखा और यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो चलिए एक बार मिक्स कर लेते हैं, फिर इसके अंदर Donde शामिल कर देंगे। तो इस तरह से मैंने Dondoं को काट लिया है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं हाफ करके। तो बड़े होंगे तो आप इसे हाफ करके यूज़ कीजिए, कट करिएगा, नहीं तो राउंड भी आप कट कर सकते हैं। तो ठीक है, इस तरह से कट करने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा। तो मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर एक कप जितना पानी इसके अंदर शामिल करूँगी ताकि ये Donde गल जाए, ठीक है। तो इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। इसे मिक्स कर लिया है मैंने यहाँ पर, आप देख सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा दीजिएगा। तो यहाँ पर हाई फ्लेम पर रखकर मैंने दो और मीडियम पर रखकर दो सीटी लगाए हैं। तकरीबन चार सीटी लगाने के बाद आप इसका रिज़ल्ट देख सकते हैं कि Donde अच्छी तरह से गल चुके हैं। देख सकते हैं आप, दिखने में ही आपको लग रहा होगा कि Donde बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करेंगे इसमें।
और थोड़ी सी धनिया पत्ता ऐड कर देते हैं। तो देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे मिक्स कर लेते हैं और दो मिनट पकाकर हम डिश आउट कर लेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर सजाने के लिए ही थोड़ा सा ग्रीन चिली ऐड की है, ठीक है। तो सर्व कर लिया है मैंने यहाँ पर, Donde ki sabzi बनकर रेडी हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको Donde ki sabzi बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई तो आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रोटी, चपाती या फिर राइस के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। और अगर पसंद आया हो मेरा वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली में से share ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और चलती हूँ, फिर एक नई recipe लेकर आऊँगी।